जेहीं दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल ग्यांदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ राज्य सवास्तिय समीती बिहार यानि के बिहार SHSBCHO Online Form 2022 के बारे में कि कैसे आपको 4050 पदो का Form Flip करना है तो आप इस वीडियो को देखते रहे हैं मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो चली दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर अभी जो वीडियो में देख पा रहे हुए हमारी ओफीसल वैबसाइट जोप्सग्यान डोटिन है इसका डारेक किरे के लिए कितनी एप्लिकेशन फीस है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं आप लोग यह फॉर्म 3 मार्च 2022 तक भर पाएंगे तो यह सब जानकारी चेक करते हुए आपको यहाँ पर नीचे आना है नीचे आपको क्वालिफिकेशन जानने को मिलेगी कि क्या एक्जेक्ट के बाद आपके सामने रश्चन का पेज आ जाएगा अब आपको यहाँ पर सबसे पहले केंडिट फर्स्ट नेम यानिके आपको आपका नाम 10th की मार्क शीट के अनुसार एंटर करना है जो कि फर्स्ट नेम होना चाहिए अगर मिडिल नेम है तो यहाँ पर डाल दीज़ने के मार्क शीट के मार्क शीट के अपलाई करना चाहते हो इनमें से आपके पास कोई एक क्वालिफिकिशन होनी ही चाहिए तब आप इलीजिबल हो पाएंगे अब गाईज मैं आपको बताना चाहूंगा अनकैडमी के बारे में जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प आपको कम से कम जो ओफर दिया जा रहा है इसको पर्चेज करने के लिए वो 3,100 अनचे से जो की काफी कम है तो आपको इसको इन्रोल करना है इन्रोल करने का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिसकप्शन में दिया है और मैं आपको बता दू कि इसमें अगर आप मेरे आपके टोप अजुगटर यानिकर जो Tut educator है अनके दोवरा analysis यहाँ पर किया जाएगा learner experience index यहाँ कि जो आपकी performance है उसका index भी आप यहाँ पर इस सरीज को सवाल डवरो हो तो आप कमेंट के मात्यम से पोच लीजएगा अब आपसे पोचे कि क्या आप registered हो nursing council के अंदर अगर हां तो आपको yes करना है नहीं तो no कर देना है मैंना यहाँ पर yes किया yes करने के बाद आपसे पोचे कि please specify which nursing council you are registered with कौन सी nursing council के साथ आप registered हो बिहार nursing council, इंडियन nursing council या फिर any state nursing council तो जिस भी council से registered हो वही आप select करेंगे अब आपको nursing council का जो रजिस्टर सा number हो यहाँ पर enter करना है इसके बाद आपसे पोचे कि क्या आप इंडिया के citizen हो तो यहाँ पर मैं yes कर देता हूँ यस करने के बाद क्या आप बिहार के domicile है अगर है तो यस करेंगे नहीं तो आपको यहाँ पर no करना है जिसके मैं यहाँ पर आपको no करता हूँ, no करने के बाद आपको बस यह कहाए कि आप unreserved category में compete करेंगे यानि के बिहार के अलावा अन्या state के candidate चाहिए वो किसी भी category के है उनको general category के अंदर रखा जाएगा apply वो इसमें definitely कर सकते हैं, तो mainly इस form को बिहार के candidate बढ़ेंगे इसलिए मैं आपर yes कर देता हूँ फिर आता है cast category, तो जो भी आपकी cast category है, वो आपको यहाँ पर select कर लेनी है, जिसे कि मैंने यहाँ पर यह सिलेक्ट किया है, यह मैंने आपको example के रूप में select करके दिखाई है तो अब आता है date of birth, आपको यहाँ पर आपकी जो भी डियो भी है, वो calendar के उपर किलिक करके select कर लेनी है, पहले यहाँ पर year select कीजए, फिर यहाँ से month और इसके बाद में date आपकी डियो भी आ जाएगी, मैंने expected डियो भी यहाँ पर आपको fill करके दिखाई है, gender आपको select करना 40% यह उससे ज़्यादा है, अगर हाँ तो yes कीजे ने तो आपको no करना है, अब आपसे पूछा कि क्या आप जो freedom federal को registration मिलता है उसको claim करते हो, अगर हाँ तो yes कीजे ने तो आपको no करना है, अब आता है email address, यहाँ पर आपको अपनी email ID एंटर करनी है, इस email ID को दोबरा से ड जानकारी जाएगी, तो यहाँ पर अभी capture code fill करने के बाद आपको I accept इसके उपर क्लिक करना है, और इस सभी जानकारी को verify करके submit and continue इसके उपर क्लिक करना है, अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि आपका जो रहिश्यसन है वो आपका complete हो चुका है और आपको आपका नमबर मिल चुका है और जो आपका password है वो आपकी DOB है, तो आपको यहाँ पर login to continue इसके उपर क्लिक करना है, उसके पहले आपको इस जानकारी को save कर लेना है, जैसे आप login to continue के उपर क्लिक करने के आपके सामने login पे जाएगा, यहाँ पर आपको आपका application number enter करना है, date उपर select करनी है, यह capture code फिल करना है, और login के उपर क्लिक करना है, login के उपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने dashboard आपका आजाएगा, जो कि कुछ इस परकार का होगा, यहाँ पर आपकी कुछ personal detail फिल अप की गई है, और कुछ जानकारी अभी आपको यहाँ पर बढ़नी है, जिसर जिसकी यहाँ पर दोस्तों आपसे आपका further name मंग गया है, तो जो भी आपका further name है, वो यहाँ पर आपको 10 की mark sheet के नुसार, enter करना है, फिर आपको यहाँ पर आपकी मताजी का नाम एंटर करना है, अधार card number आपका जो भी है, वो यहाँ पर आपको enter कर देना है, medical status यहां पर आपका नीचे आता है address for correspondence यानि के present address तो जो भी present address है वो यहां पर आप फिल करेंगे आपको यहां पर अपना पूरा address एंटर करना इन तीन box के अंदर चलिए हम यहां पर इसको enter कर देते हैं यह करने के बाद यहां पर आता है state तो आपकी जो भी state है वो आप यहां से select कर लीजिए district यहां पर आपको select करनी होगी जिसे की जो अन्य श्टेट के candidate है उनके सामने भी यहां पर district के option आ चुके है तो मैं यहां से अरणपूर select कर लेता हूँ अब आपको आपका पिन कोड यहां पर enter करना है अब नीचे है आपका permanent address यान के स्थाई पता तो अगर आ आले 10th की जानकारी देनी है तो 10th में आपको बताना है कि आपने 10th कौन से board से की है फिर specialization में आपको यहां पर all subject लिख देना है तो चलिए मैं यहां पर इसको enter कर देता हूँ फिर यहां पर आता है यहां पासिंग कौन से साल के अंदर आपने पास कर ली थी वो आपको यह आपर बताना होगा तो चलिए हम यहां पर इसको enter कर देते हैं फिर आता है maximum marks maximum marks कितने थे सबी subject को मिला करके वो आपको enter करने उसमें से जो number आपको आएते हो यहां पर डाल देने परसेंटेज आपकी आ जाएगी फिर जो आपने qualification select किये उसकी जानकारी आपको देनी है अब आपने कौन से specialization के अंदर आपकी एक qualification किये है फिर आता है euro passing कि आपने कौन से ताल के अंदर पास कर ली थी वो आपको यहां पर बताना है maximum marks यहां पर enter करने है कितने number आपको आई थे वो यहां पर बताने है और percentage आपकी automatically आजेगी इसके बाद यहां पर आपको नीचे tick करन है और save and continue के उपर click करना है यहां पर दोस्तों आपको बताए कि जिसके number cgpa के अंदर आप उनको percentage के अंदर convert करके यहां पर दे सकते है अब यहां पर आपके सामने photo upload का section आता है तो आपको नीचे आने और यह जो instructions दिए है इन instructions को आपको read करना है इसके according ही आपको आपका photo upload upload करना है basically आपका photo साफ होना चाहिए कोई इसमें blur या कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए तो जो यहां पर आपको basically instructions दिए यह आपको एक बार अच्छे से read कर लेने है इसके बाद यहां पर आपको क्या करने है आपको choose file के उपर click करने है और जहां पर भी आपका photo है वो आप प्रोब्लम आ सकती है तो आपको यहां पर click to resize your image इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद आपके सामने website आ जायेगी अब आपको यहां पर जो आपका image जो कि आपको resize करने वो image आपको select करना है और इसको यहां से open कर ले ओपन करने के बाद यहां पर आपको dimension में क्या करना है आपको five six six left करना है और आपको wide 150 रखनी है और जो आपकी हाइट यह वह आप 180 कर देंगे इसके बाद यहां पर आपको के भी size 50 enter कर देना है और resize image नाओ के ओपर क्लिक करके इस image को download कर लेना है और वो image आपको यहाँ पर upload करना है तभी आपका image upload हो पाएगा इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको आपका signature upload करना है जिसका pixel 140 into 160 रहना चाहिए तभी वो upload हो पाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और आपका जो upload document है इस section में आपको registration certificate upload करना है जो आपका council का registration है उसका format PDF का होना चाहिए और यह सभी document upload करने के बाद आपको save and continue के उपर click करना है इसके बाद दोस्तों आपके सामने आपके form का preview आ चुका है आप यहाँ पर सभी जानकारी चेक कर लीजी अगर आपको लगता कि कोई जानकारी गलत है तो आप उसको यहाँ से सही कर लीजी edit application के उपर click करके नहीं तो यहाँ पर आपको tick करना है और continue to payment इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद आपको payment के page पर transfer किया जाएगा आप यहाँ से payment का amount चेक करें इसके बाद click to pay के उपर click करके यहां से ok करें तो आपको यहां पर जो आपकी build desk है जहां पर आपको सभी option दिये जाएंगे fees को जमा करनेंगे वो आ चुके है आप इन में से जिस माद्दिम से चाहिए अपनी application fees जमा कर पाएंगे आपको यहां पर पहले अपनी email ID डालनी है mobile number डालना है यह सब आपको देखने को यहां पर मिल चुका है basically पहले से ही तो आप यहां पर इन में से कोई भी एक payment gateway सेलेक्ट करके फीज को जमा कर दीजिए जैसे ही आपकी फीज जमा हो जाएगी आप अपने form का final print out ले पाएंगे इस परकार से आप लोग भी हार सी है जो online form 2022 को भर पाएंगे जानकारी पसंद आईए तो आप वीडियो को like, share और आपके अपने YouTube चैनल ग्यांदे होस्ट को subscribe करके बैल आइकन को on कर ले, thanks for watching, जै हिंद